नमस्ते, नमस्कार, प्रणाम। मैं सुमित द्विवेदी पवन और आज हमारे साथ मोतिहारी किंग है, जो कि खास इनकी पहचान है मोतिहारी जिला के। मतलब एक दौर था कि सिने जगत के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव, राकेश मिश्रा और भी तमाम गायक दीपक दिलदार और भी कई बड़े नाम जो कि आते थे। उन नाम में सबसे ऊपर एक नाम आता था जिस नाम जिसका नाम है purushottam priyadarshi, जो आज हमारे साथ बैठे हुए हैं, चंपारण के लाल हैं और यूपी बिहार झारखंड के माटी के मतलब पूरा सुगंध यहाँ के अंदर भरल बा। स्वागत करतनी सुमित द्विवेदी पवन ब्लॉग चैनल में।
आ, राउर भी स्वागत बा सुमित जी और जितना भी दर्शक लोग सुमित द्विवेदी पवन ब्लॉग चैनल देखता वो सब लोग के हमार प्रणाम नमस्ते बा और बहुत बहुत धन्यवाद जे रउआ आज हमरा के समय देनी कुछ बात अपन हमार रखे खातिर।
आप सबके वो बात बता दी कि ये पुरुषोत्तम भैया का मतलब बड़कपन है कि वो इस लहजे में बात कर रहे हैं। हालांकि आपको बता दें कि जब अ, यहाँ के गायकी के शुरुआत कैले रहनी और हमनी काफ़ी छोट रही जान, आज भी पैर छू के प्रणाम करीले, आजीवन प्रणाम करब, काहे कि बड़ भैया बानी यहाँ का। और ये आज भी हमारा मोबाइल में चंपारण स्टार के नाम से यहाँ का नंबर सेव बा। <laughs> यहाँ के एगो और ही पहचान बटे, यहाँ के एगो कॉमेडी चैनल चलला pps कॉमेडी, जौन की काफ़ी ग्रैंड लेवल पर बाटे और आप सब काफ़ी ज़्यादा प्यार भी दिला। तो सबसे पहले तो हम अ, ये पूछब कि मोतिहारी जिला से इतना ज़्यादा प्यार मिलेला आपके?
वो तो मिलेला, बहुत प्यार मिलेला।
हम्म?
मोतिहारी जिला से ना आदमी के अपन व्यक्तित्व ऐसन होए के चाही कि हर जगह से प्यार मिले। और व्यक्तित्व में सबसे बड़ा चीज बा कि ओमे ईमानदारी होए के चाही, अपन एगो छवि होए के चाही जौन ईमानदार छवि होए के चाही। और ई कोशिश ना करे के चाही कभी जीवन में कि केहू के दस रुपया हम खा ली लूट ली। तो हमारा जो प्यार मिलेला ओकरा पीछे सबसे बड़ा कारण बा कि हम आपन लुटा के जे भी कमाइल बनी से कमाइल बनी, हम केहू के झपट के नहीं कमाइल।
अच्छा, इतना बड़ा नाम भइला के बाद, इतना बड़ा पहचान भइला के बाद अ, अचानक से बैक फुट पर
म्यूजिक में
हम्म।
सबसे बड़ बात बा कि एगो तो आदमी दिल से संघर्ष कैलस, काम कैलस, बहुत अच्छा खासा सफलता मिले भी मिलल, बहुत बड़ बड़ गाना हिट भी भल।
हम्म।
लेकिन बैक होखे के मुख्य कारण रहल बा कि हमरा इंडस्ट्रीज के फिल्म जाइल, फिल्म जे जगत बा, फिल्मी जगत, एकर हमरा मने जो ना होला हर गुलाब के जैसे एगो सुगंध होला, आ जैसे कोनो चीज के खुशबू होला तो केहू का उ खुशबू या सुगंध अच्छा लागेला, केहू का ना अच्छा लागेला।
हम्म। हम्म।
वो सही हमरा भोजपुरी म्यूजिक दुनिया के जौन जगत बा ओकर हमरा सुगंध अच्छा ना महसूस होत रहे तो हम बैक हो गए।
हम्म। इतना बढ़िया गायकी, इतना बढ़िया पहचान, हर जगह मान सम्मान।
हाँ, रियल लाइफ आ रियल लाइफ में।
बिहार से बिहार से लेके बॉम्बे तक एगो ऐसन पहचान जौन की मतलब साधारण व्यक्ति के मने नसीब नहीं है।
हम्म बात सही बा।
और पूरा मतलब वो लाइम लाइट के दुनिया से एकदम अलग आके सीधे अपना क्षेत्र में चुनाव ना लड़े के तो
ना, उ हमरा चुनाव भी नहीं लड़े के, हमरा ई सब में कोनो रुचि नहीं है। हमरा ई लागल कि हमनी का मतलब एगो जीवन में काम नहीं कर सकत, चमचागिरी ना हो सकता, लोग के पैर पकड़ के काम नहीं निकाल सकत।
हम्म हम्म।
अक्सर ई दुनिया में का होला नु कि जेकरा जरूरत बा आज के टाइम में वो का करी कि तुरंत गोड़ धली, निहोरा करे लगी, दाढ़ी पकड़ ली, आ जब वो तरक्की पा जाई आ जब आगे बढ़े लगी तो वही आदमी के पैर उठा के उल्टा लटका दी, ऐसन होता।
हम्म।
तो उ काम न हमनी से पैर पकड़े वाला काम होई आ न हमनी के पैर उठा के उल्टा टांगे वाला काम होई। हमनी से चमचाई ना होई, हमनी के केहू के सामने भीख नहीं की मांग सकत, गोड़ नहीं की पकड़ सकत। और एगो अपन स्वाभिमान होला। ए दुनिया में सबसे बड़ अगर कोनो चीज बा तो उ फैमिली लाइफ बा। जेकरा लगे रियल लाइफ नहीं खे, फैमिली लाइफ नहीं खे, जेकरा अपना माता पिता से प्यार नहीं खे मिलत, जेकरा लगे शादीशुदा लाइफ नहीं खे, जेकरा एगो पत्नी होखे, अच्छा बाल बच्चा होखे, अगर उ सब लाइफ नहीं खे तो सब लाइफ बकवास बा। काहे कि सच्चाई है बा जे राउर जन्मे भइल बा, ई दुनिया सृष्टि रउआ के भेजलही बा ई दुनिया चलावे खातिर। आ रउआ अगर उ समय लाइफ नहीं जियत त बाकी लाइफ हमरा समझ से बाकी सब लोग के अपन अपन सोच बा। हमरा लागेला कि हम जौन अब लाइफ जियतनी बेस्ट बा। पहिले जौन नौ दस साल हम संघर्ष कैनी या जौन हम गाना बजाना लाख हिट भइल, लेकिन ओमे हमरा आत्मा के शांति ना मिलत रहे।
अ, जैसे कि राउर नाम बटे पुरुषोत्तम, जौन के पुरु, पुरुषों में उत्तम, ठीक है, पुरुषोत्तम और प्रियदर्शी, यानी कि मतलब आप सबके प्रिय, ठीक ना। इतना सब कुछ होने के बावजूद, ठीक ना, हर कोई आपको प्रेम भी दे रहा था, आपकी जो लेवल थी, जो आपकी स्तर थी, हर जगह सम्मान भी आपको मिलता था, पाँव पकड़ने वाली बात ही नहीं थी। फिर भी मतलब आपको मतलब फैंस का दिल नहीं तोड़ना चाहिए था, क्योंकि आज भी जब चंपारण की धरती पे आदमी पैर रखता है और चौक चौराहे पर अगर खड़ा होता है और वहाँ पे अगर सीडी या फिर डीवीडी या फिर मतलब मेमोरी में कोई गाना बजा रहा हो, या फिर कुल्फी वाला हो या रिक्शा वाला हो या ठेला वाला हो, ठीक है, या फिर कोई बड़ी मॉल हो, उसमें भी बजता है मोतिहारी जिला खड़े खड़े ठोक देला किला।
बिल्कुल बिल्कुल, मोतिहारी जिला खड़े खड़े ठोक देला किला, जो हमारे छोटे भाई प्रवीण प्रियदर्शी का लिखा हुआ गाना था।
हम्म।
और ये गाना हम सिनेमा में गाए हैं, लेकिन आज भी आप देखिए उसमें उनका गाना में उनका नाम नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यही सब ये दुनिया है जिसकी वजह मेरा नाम है।
आपका आपका नाम है ना जी? ये तो दुनिया जानता है कि पुरुषोत्तम प्रियदर्शी ने गाया था।
हम्म बिल्कुल, ये दुनिया जानती है ये बात, लेकिन हमको कहीं ना कहीं अच्छा रहा बात दिल तोड़ने का, कोई किसी का दिल नहीं तोड़ता है, सबको एक दिन जाना है।
हम्म।
आप अरबों रुपया कमा के बहुत बड़ा धन सेठ हो जाइए तो भी, या आप रोड पर रहिए तभी मरना है सबको। इसलिए कोशिश करें कि हई ओकड़ी बाजी छोकड़ी बाजी या है लफड़ा शूटिंग से दुनिया अलग हो और पारिवारिक लाइफ में हमेशा जीने का प्रयास कीजिए। ये माया नगरी है, इसमें बहुत माया जाल है, इससे बाहर निकल करके थोड़ा सा माँ बाप का प्यार क्या होता है, माँ बाप की सेवा क्या होती है, आइए मेरे घर पे कभी मेरे माँ बाप से मिलिए, वो लोग बताएंगे कि अगर बेटे को मैंने जन्म दिया है तो इसका क्या फ़ायदा है।
अच्छा, आज आज के दौर में ठीक है, पुरुषोत्तम प्रियदर्शी जो बोल रहे हैं कि मुझसे किसी का पैर नहीं पकड़ा जाता या फिर मुझे किसी के सामने गिर के काम मांगना नहीं आता, आज तो पुरुषोत्तम प्रियदर्शी उस अ, ओहदे पे हैं, उस लेवल पे हैं जहां लोग इनका पैर पकड़ते हैं।
मैं किसी को पैर पकड़ने ही नहीं देता हूँ। मैं मना ना, मैं तुरंत मना कर देता हूँ और उन लोगों से जल्दी दूर हो जाता हूँ जो मेरा आके पैर पकड़ते हैं।
नहीं पकड़ने का।
बहुत लोग हैं, आज चार पाँच साल हो गया, छः साल, भगवान की कृपा से मेरा अपना यूट्यूब चैनल है और अच्छा खासा सब ऊपर पब्लिक का प्यार है, जो the pps और pps वाइन्स के नाम से मेरा चलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई लोग आते हैं पर डे मेरे पास, कुछ लोग आते हैं और बात करते हैं, लेकिन देखता हूँ कि जो इंसान आज तुरंत पैर पकड़ रहा है ना, वही इंसान एक दिन धोखा देगा। इस संसार का नियम है।
अच्छा, परोपकार के बदले आपको देखा जाता है कि औसतन लोग आपको धोखा दे देते हैं।
हाँ,
इतना बड़ा दिल लाते कहाँ से हैं कि हर किसी के लिए?
तो धोखा उसी को ना मिलता है जिसको धोखा खाने की आदत हो। हमको ये हैबिट में है, आदत है, हम हमको इसमें मजा आता है। अगर कोई आदमी हमको धोखा करता है ना, धोखा देता है, तो फिर मुझे पता है कि वो अपना नुकसान कर रहा है, क्योंकि मैं स्ट्रगल किया हूँ ना, मुझे अनुभव है इस चीज़ का, तो उससे फर्क नहीं पड़ता है मुझे।
चंपारण का एक ऐसा लेवल, चंपारण का एक ऐसा लाल जो कि मतलब देश दुनिया में भी नाम है पुरुषोत्तम प्रियदर्शी का, क्योंकि pps कॉमेडी भी जो है अव्वल लेवल पे चलता है और काफ़ी आगे है इन दिनों। pps कॉमेडी को लेकर मतलब कहाँ तक जाना चाहते हैं?
तो ये तो ऊपर वाले के और दर्शक के हाथ में है। हम तो हमेशा काम कर रहे हैं, उसको आगे लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, बाकी तो ऊपर वाले की कृपा और पब्लिक का प्यार कि कहाँ तक जाएगा ये तो नहीं बता सकते हैं, लेकिन इतना जानते हैं और इतना हम मान चुके हैं कि दस रुपया कम कमाइए या ज़्यादा कमाइए, अपने पैरों पे खड़ा रहिए और जिसको भी लेके चलिए।
हम्म।
अगर आपसे दस लोग जुड़ा हुआ है ना, तो फिनेंशियली उसको कमज़ोर मत कीजिए। दस रुपया कमाइए तो उसको भी दीजिए और खुश रखिए।
जी जी।
ज़्यादातर हमने देखा है उस दौर को, आज भी ऐसा होता है। ज़्यादातर म्यूजिक में क्या होता है ना, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं या बहुत सारे राइटर्स हैं, बहुत सारे कलाकार हैं जो अपना ज़मीन बेच के, खेत बेच के, अपनी पूरी संपत्ति दाव पर लगा के जाते हैं और उसका पैसा लुटा जाता है और ये सब ड्रामा खूब चलता है।
जि, जिस जिस सिंगर के पास पैसा नहीं है वो सबसे बुरा सिंगर है। अच्छे अच्छे राइटर बोलते हैं कि अरे तुम क्या गाएगा, ये मैंने देखा है अपनी आंखों से। और जिस जिसके पास कोई सुर ताल नहीं है, फटा हुआ बांस की आवाज़ है, अगर उसके पास दो चार लाख रुपया है तो तुरंत उसको पकड़ लेते हैं लोग कि अरे ये तो साला मछली फंस गया, ये तो मुर्गी है, और उस उसका तुरंत चमचागिरी चालू कर देते हैं लोग।
लेकिन एक बात तो है,
तो मैंने ये गौर से देखा है कि स्टारडम भी बहुत कुछ नहीं है। अगर आपके पास पैसा नहीं है तो भी आप कुछ नहीं कर सकते हैं, चाहे वो प्रोफेशन कोई भी।
लेकिन आपको बता दें कि इंडस्ट्री में एक मेरे बहुत ही प्रिय, बहुत ही प्रिय मतलब अति प्रिय, जैसे आप वैसे हो, ठीक है, उनको मैं गुरुदेव मानता हूँ, नाम है मनोज मतलबी।
जानता हूँ आप उन्हें गुरुदेव मानते हैं और और मेरे वो बड़े भाई हैं, बहुत पूजनीय हैं, विद्वान हैं और विद्वान सर्वत्र पूजित और बहुत अच्छे विद्वान हैं, बड़े विद्वान हैं।
काफ़ी तारीफ करते हैं आपकी, क्योंकि हमारी एक बार चर्चा हो रही थी, ठीक है, कि अगर इस इंडस्ट्री में अगर कोई किला हिला सकता है, ठीक है, तो कौन व्यक्ति है, ठीक है, तो उस उनके लिस्ट में एक आपका भी नाम आया था।
इसलिए आता है या आया होगा क्योंकि वो जानते हैं और वो एक विद्वान आदमी है। मेरे स्वाभिमान और मेरे झुकाव, जो मेरे अंदर झुकाव है ना, झुकाव का मतलब ये होता है कि आप चमचागिरी वाला झुकाव नहीं कीजिए, डिसिप्लिन जिसमें श्रद्धा हो, दिखता हो।
श्रद्धा श्रद्धा,
अगर हम किसी का पैर छूते हैं तो दिखना चाहिए कि हम झुक रहे हैं, उसमें स्वाभिमान दिखना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उनको दिखा है मेरे अंदर वो चीज़ और हम लोग एक साथ बहुत सारा काम किए हैं। वो बड़े भाई हैं, मेरे गार्जियन हैं और उनको पता है ये चीज़ कि मेरा पुरुषोत्तम कैसा है और किस टाइप का लड़का है।
अच्छा पुरुषोत्तम जी, अब तो आप अपने जीवन में काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं, ठीक है, उन सब सारी, हाँ, उन सब,
अब तो भगवान की कृपा है, माता की कृपा है कि अब किसी चीज़ की आ, मुझे बस ज़रूरत है उन चीज़ों की जो जैसे भगवान से यही प्रार्थना करेंगे कि हमको स्वस्थ रखें, हमारे चाहने वाले को स्वस्थ रखें और सबका प्यार दुलार मिले, बाकी अब किसी चीज़ की तमन्ना नहीं।
अच्छा फिर, अच्छा फिर म्यूजिक इंडस्ट्री में कम बैक करेंगे कि नहीं?
देखिए ये तो कोई नहीं जानता है, हम कैसे कह सकते हैं कि कम बैक नहीं करेंगे, कर भी सकते हैं।
नहीं, फिर भी मतलब प्रयास में हैं या फिर मतलब दिली इच्छा कभी होती है कि नहीं कि चलो एक गाना कम से कम फैंस के लिए गा देते हैं, काफ़ी दिन हो गया।
हम हम देखिए मैं बताता हूँ, मैं बहुत कुछ खो दिया था म्यूजिक में आने से पहले।
ए जी जी,
आ, मेरे पास सब कुछ था, घर द्वार गाड़ी घोड़ा सब कुछ था, ज़मीन जो था, तो मैंने सब कुछ खो दिया था। और भगवान की कृपा से उससे आज भगवान की कृपा है कि जितना था उससे आज पच्चीस गुना तीस गुना ज़्यादा आज भगवान ने मुझे दिया है, दर्शकों के प्यार ने दिया है, तो वो सब कुछ अब मेरे पास हो रहा है। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं पूरी तरह से जब एस्टेब्लिश हो जाऊं तब मैं कम कम बैक करूंगा।
तब कम बैक करेंगे।
फिर इसलिए कोशिश कर रहा हूँ पूरी तरह से एस्टेब्लिश होने का कि फिर मुझे किसी की ज़रूरत ना पड़े फिनेंशियल, क्योंकि अगर मुझे ज़रूरत पड़े कि मुझे एक करोड़ रुपया लगाना है तो मैं लगा सकूँ।
अच्छा एक अच्छा एक चीज़ मतलब ए, एक दौर आपका ये भी था कि आपने अपना एल्बम रिलीज़ कराने के लिए ठीक है मालूम नहीं ये बात लोगों से कहनी चाहिए कि नहीं कहनी चाहिए ठीक है लेकिन आज कह ही देता हूँ ठीक है अगर आपकी इजाज़त आपकी इजाज़त हो तो।
पर मेरे नहीं मेरे नहीं मैं नहीं मैं कभी जिस इंडस्ट्रीज़ में रहा हूँ तो मैं नहीं चाहता कि मेरी इंडस्ट्रीज़ में मुझे मैं आज तक शिकायत नहीं किया कभी।
हम्म। नहीं किसी की बुराई मैं नहीं कर रहा हूँ।
और नहीं आज तक मेरे साथ बुरा ही हुआ है।
एक
लोगों ने लेकिन मैंने कभी किसी का शिकायत नहीं किया है और किसी के बारे में मैं गलत नहीं बोलूँगा। क्यों? क्योंकि वो
नहीं किसी के बारे में गलत बोलने के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ ठीक है। एक दौर था ठीक है कि पुरुषोत्तम प्रियदर्शी ने अपना एल्बम रिलीज़ कराने के लिए एक बड़ी कंपनी थी नाम नहीं लेंगे ठीक है क्योंकि उसमें उसकी भी बदनामी होगी। इन्होंने अपना एक यूनिट ब्लड तक बेचा था।
बात सही है ये।
वो दौर कैसा था? क्या क्या उसी के बाद आपने मतलब त्याग दिया क्या?
बहुत बुरा था। हाँ।
उसके बाद मतलब चित्त मतलब चित्त से उतर गया इंडस्ट्री और इंडस्ट्री के लिए।
हाँ। उतर। मतलब यहाँ तक कि वो रिलीज़ कराने के लिए मैंने अपना उस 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 प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में मैंने अपना मतलब पत्नी का और मेरे परिवार में जितने लोग थे ना सबका गहना बेच दिया सोने का।
फाइनली फाइनली रिलीज़ के वक्त भी पैसा
उसके बाद मैं डेढ़ यूनिट ब्लड ले जाके हाँ डेढ़ यूनिट ब्लड एक आदमी को ज़रूरत थी तो मैंने दिया था और उसमें अच्छा पैसा मिला था, वो भी पैसा मैं लगा दिया था, ये बात सच है।
डेढ़ यूनिट।
इसीलिए उसके बाद ही मैंने बिल्कुल छोड़ दिया, वो आखिरी मेरा एल्बम था और मैंने, मैं भूल गया कि मुझे अब इस लाइन में रहना है। हार नहीं माना हूँ मैं, मैंने अपने स्वाभिमान को किसी के सामने वो नहीं होने दिया,
कलेजा दहल जाता है जब ये बातें याद आती हैं जब मैं किसी कलाकार
लेकिन मैंने किसी को फील नहीं होने दिया है। आज मैं बेशक बहुत अच्छे लेवल पे पब्लिक ने पहुँचाया है मुझे, पब्लिक का प्यार है कि मैं करोड़ों रुपया कमाया, बात सही है।
बिल्कुल राइट।
लेकिन ये भी बात सही है कि पचास रुपए के लिए भी मैं मोहताज था, एक टाइम था, और लोगों ने मुझे यूज़ किया और मैं खूब यूज़ हुआ, और मुझे गर्व महसूस होता है आज भी कि पूरे इंडस्ट्रीज़ की बात कर रहा हूँ, किसी का दस रुपया मैंने नहीं खाया है, मेरा ही किसी ने खाया होगा, मैं नहीं खाया हूँ किसी का।
अच्छा
यही गर्व के साथ मैं जीता हूँ।
जो ये आप अपनी अभिनय जो कॉमेडी के माध्यम से आप दिखाते हैं ठीक है जो कि लोग आपको मोबाइल पे देखते हैं अपने घर में जो बड़ी बड़ी स्मार्ट टीवी लगा रखे हैं वो लोग स्मार्ट टीवी पे देखते हैं। क्या उन दर्शकों के लिए फ्यूचर में कभी बड़े पर्दे का, का फ़िल्म बनाएँगे?
बिल्कुल बनाएँगे, वो तो आज भी बना सकते हैं। एक टाइम था कि हम एल्बम बनाने के लिए मुझे दौड़ना पड़ता था, किसी के पास जाना पड़ता था कि भैया मेरा एक एल्बम बनवा दीजिए।
हम्म।
आज पचास साठ सौ एल्बम तो मैं ऐसे ही बना दूं बैठे बैठे, लेकिन मुझे <laughs> ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब मन नहीं करता है मेरा फिर बैक होने का और उस, उस दुनिया में जाने का, बिल्कुल नहीं।
अब तो ओपन मार्केट हो गया है आना चाहिए।
सब हो, हाँ अब तो अपना रहेगा सब कुछ, लेकिन फिर भी फिर भी कुछ लोगों को इतना, जैसे कोई म्यूजिक डायरेक्टर है या कोई राइटर्स हैं या बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, सबको ही अब मनोज मतलबी नहीं है, गोविंद विद्यार्थी की तरह नहीं है, अब वो राइटर विनय बिहारी नहीं है। आज के टाइम में सब पैसा के लिए बैठा हुआ है, पैसा का भूखा है, लुटेरा बैठल है सब। तो मुझे नहीं लगता है कि शायद हो सकता है कि मैं उस लायक हूँ, मैं पैसा तो खर्च कर सकता हूँ, लेकिन मेरे लायक सब कोई नहीं हो सकता है।
बिल्कुल। अ, मैं चाहूँगा, ठीक है, और दर्शकों की भी इच्छा हो रही होगी क्योंकि इतने लंबे समय से हम लोग वॉच कर रहे हैं, दर्शकों की भी इच्छा हो रही होगी मोतिहारी जिला जो गाना है दो लाइन हो जाना चाहिए।
गाता तो मैं नहीं हूँ ज़्यादा, अब गाना गाना छोड़ दिया है, लेकिन मैं सुना देता हूँ।
लेकिन बंदर कौन जो बुलाटी मारना छोड़ दे।
फिल्म देवरा भइल दीवाना, चिंटू जी के लिए मैंने ये गाना गाया था। फिल्म देवरा भइल दीवाना में ये गाना है मोतिहारी जिला, जो आज काफ़ी फेमस है, बज भी रहा है, आज भी बजता है उतना ही। अरे छपरा में गईनी त तोर देलसियन, आ मिलल न मरद आरा के नियन, बलिया बनारस गोपालगंज बेतिया करावे लागल रसलीला, त हई मोतिहारी जिला, हई मोतिहारी जिला, आ खड़े खड़े ठोक देला किला, मोतिहारी जिला खड़े खड़े ठोक देला किला।
अच्छा, जब ये गाना आप रिकॉर्ड किए थे तो क्या मतलब उस वक्त आपको महसूस था कि ये गाना मतलब लोग इतना प्यार देंगे, मतलब जितना आज देते हैं?
नहीं, ये ये, ये नहीं पता था, ये नहीं पता था कि गाना बहुत बड़ा हिट हो।
हैं? मतलब अगर अगर देखा जाए ना, हर रोज की अगर रेशियो देखा जाए तो इस गाने पे बीस हजार, पच्चीस हजार, पचास हजार व्यू जाते रहते हैं।
आते रहते हैं पर डे, पर डे। अभी कुछ महीने, कुछ साल पहले, एक साल पहले तक वो मात्र गाना आठ मिलियन था, आज हमको लगता है कि बीस बाईस मिलियन क्रॉस कर गया है।
अच्छा। अच्छा, फिर फ्यूचर में चिंटू जी के लिए गाएंगे कि नहीं गाएंगे?
देखिए, गाना गाने के लिए तो आदमी गा सकता है, क्यों नहीं गाएगा, लेकिन सभी अच्छे हैं, शायद मैं ही बुरा हूँ इसलिए मैं नहीं गा सकता हूँ।
नहीं गाएंगे।
हाँ।
अच्छा, अपने लिए गाएंगे अब जब गाएंगे तो?
हाँ, गाएंगे तो खुद के लिए गाएंगे, अपना प्रोडक्शन हाउस होगा, अपनी कंपनी होगी, अपना सब कुछ होगा, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, purushottam priyadarshi के तेवर में कल भी कमी नहीं थी, आज भी कमी नहीं थी, ठीक है। चेहरे की जो ग्लो जो कल दिखती थी वो आज भी दिखती है, ठीक है, इसका क्या राज है?
बस बताया नहीं, मेरा स्वाभिमान, उसको मैं नहीं झुकने देता हूँ।
पार्ट टू लाने का प्रयास कर रहे हैं कि नहीं मोतिहारी जिला?
लाएंगे, लाएंगे, अपने बैनर तले लाएंगे और अपने हिसाब से काम करेंगे।
कब तक लाएंगे दर्शक?
अरे मैं तो आज भी कह रहा हूँ, मैं एक, <laughs> एक गाना था मेरा जिसका एक डायलॉग बोलना था, बहुत फेमस हुआ था, उसमें बारह पंद्रह बीस जिला का नाम रखना था।
हाँ, बोलिए ना। हम्म,
तो स्टूडियो में सात आठ दस लोग आए, बोले कि मैं बोल दूंगा, मैं बोल दूंगा, क्योंकि मेरी आवाज़ थी, मैं गाना गाया था, तो मैं सोचता था कि डायलॉग किसी और की आवाज़ में हो जाए, तो कोई नहीं बोल पाया।
हम्म।
और वो डायलॉग था जिसको मुझे खुद बोलना पड़ा, मैं बोला मोतिहारी, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, छपरा, सिवान, आरा, बक्सर, बेतिया, भभुआ, मोहनिया, सासाराम, डिहरी में मारा मारी काटा काटी, ये बोलना पड़ा।
<laughs>
और मैं बोला, आप लगातार नहीं बोल पाएंगे, बोलिए।
नहीं नहीं ना ना नहीं बोल।
मोतिहारी, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, छपरा, सिवान, आरा, बक्सर, बेतिया, भभुआ, मोहनिया, सासाराम, डिहरी। तो मैं, मेरे अंदर मैं कोशिश करता था कि मैं कुछ अच्छा करूं, अलग करूं, लेकिन नहीं मजा आता है। सब उस लाइफ को हम बहुत करीब से देखे, बहुत तड़पाती है वो दुनिया, बहुत रुलाती है। मुकाम क्या होता है, कुछ नहीं, जाना तो सबको है, तय है। इसलिए जिंदगी अगर जीना है तो परिवार के साथ जी कर दिखाओ, प्रेम से जियो, समाज के साथ।
यानी कि अब शिकायत शिकायत भी आपको किसी से नहीं है।
ना कोई शिकायत नहीं है। क्यों शिकायत होगी? मैं किसी का कुछ दस रुपया लिया थोड़ी हूं, मैंने दिया है। मैं फिल्म में भी जाके गया हूं तो मैं अपना टिकट कटा के गया हूं,
अच्छा।
मुझे क्यों शिकायत होगी? मैंने अपना दे के, अपना दे के पूरा एल्बम बनवाया। मैंने आज तक किसी से पैसा थोड़ी लिया, किसी कंपनी ने पैसा थोड़ी दिया है मुझे। है किसी में दम तो कह दे। मैंने कभी अपना किसी का खा के मैं काम ही नहीं किया, तो मुझे क्या टेंशन है। और तभी तो, तभी तो आज सिंगिंग छोड़ा, एज ए सिंगर मैं सिंगिंग छोड़ दिया, तो आज भगवान की कृपा से आज 25-30 लोग मेरे साथ काम करते हैं और उनको सैलरी मैं देता हूँ। ये तो ऊपर वाले की कृपा है ना।
लेकिन ये जो सिंगिंग जो आपकी है ना, ठीक है, गॉड गिफ्टेड है, जो आपका साथ नहीं छोड़ सकती है।
बात सही है, लेकिन आदमी का आदमी की जो विद्वता है ना, जो ज्ञान है ना, वो भी तो कभी साथ नहीं छोड़ सकता।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये थे हमारे साथ चंपारण के लाल, यूपी बिहार झारखंड के गौरव यानी कि purushottam priyadarshi जी, जो कि पास्ट में एक बहुत बड़े गायक हुआ करते थे, ठीक है। गायक आज भी हैं, क्योंकि गायकी सरस्वती जब एक बार कंठ में जब समा जाती हैं तो दोबारा जाती नहीं है, ये मरने के बाद ही जाएंगी। हालांकि इन दिनों एक और इनका बहुत बड़ा मुकाम बन चुका है pps कॉमेडी के नाम से, जिसमें अच्छे खासे लोग काम करते हैं और अच्छे खासे लोगों को काम भी देते हैं। तो ये थे purushottam priyadarshi, और इनसे जुड़ी हुई कोई भी सवाल या फिर जवाब आप लोगों को चाहिए तो कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए धन्यवाद। इनकी कहानी, इनसे वार्तालाप आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।
नमस्कार।
धन्यवाद।